नमस्कार, मैं हूँ गीतिका पांडे और आप देख रहे हैं मध्य प्रदेश का number one news channel clean news MP. चलिए देखते हैं मध्य प्रदेश की सभी शाम तक की मुख्य खबरें फटाफट अंदाज में।
पत्रकारों के लिए सीएम शिवराज की महत्वपूर्ण घोषणाएँ, पत्रकार सुरक्षा कानून के लिए कमेटी का गठन जल्द। प्रदेश के मुख्यमंत्री ने पत्रकारों के हित में कई महत्वपूर्ण घोषणाएँ की। पत्रकार भवन के नए स्वरूप में स्टेट मीडिया सेंटर का निर्माण किया जाएगा। इसके साथ स्टेट मीडिया सेंटर में प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए सभागार की व्यवस्था भी उपलब्ध कराई जाएगी। बीजेपी के पूर्व विधायक गिरिजा शंकर शर्मा कांग्रेस करेंगे ज्वाइन। नर्मदापुरम में दो बार के पूर्व विधायक गिरिजा शंकर शर्मा के इस्तीफे के बाद अब कांग्रेस में जाने की अटकलें तेज हो गई हैं। पूर्व विधायक शर्मा जल्द ही कांग्रेस पार्टी ज्वाइन करेंगे। गुरुवार को शर्मा भोपाल में कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय और प्रदेश स्तर के बड़े नेताओं से मुलाकात करेंगे। ग्वालियर में चलेगा no dead voter, no repeated voter अभियान। जिले के सभी विधानसभा निर्वाचन क्षेत्रों के ईआरओ व एईआरओ अगले तीन दिनों तक युद्ध स्तर पर no dead voter, no repeated voter अभियान चलाकर मतदाता सूचियों को शुद्ध व त्रुटि रहित बनाएँ। इस काम में कोई ढिलाई न हो, ये निर्देश कलेक्टर और जिला निर्वाचन अधिकारी अक्षय कुमार सिंह ने दिए। उन्होंने कहा कि मतदाता सूची में मृत मतदाता और दोहरे अर्थात एक ही व्यक्ति के दो जगह नाम नहीं होने चाहिए। उज्जैन में श्री कृष्ण जन्मोत्सव का जश्न, सांदीपनी आश्रम में नींबू और भुट्टे से श्रृंगार। भगवान महाकाल की नगरी और भगवान श्री कृष्ण की शिक्षा स्थली उज्जैन में जन्माष्टमी का पर्व दो दिन तक मनाया जाएगा। बुधवार आधी रात में अष्टमी तिथि और रोहिणी नक्षत्र होने से महाकाल मंदिर, सांदीपनी आश्रम और गोपाल मंदिर में श्री कृष्ण जन्मोत्सव मनाया जा रहा है। सांदीपनी आश्रम और गोपाल मंदिर पर आकर्षक साज सज्जा की गई है। प्रदेश भर में 15 सितंबर से कांग्रेस निकालेगी जन आक्रोश यात्रा। मध्य प्रदेश में कुछ ही महीने के अंदर विधानसभा चुनाव होने वाले हैं। ऐसे में सभी पार्टीज ने तैयारियाँ तेज कर दी। बीजेपी की जन आशीर्वाद यात्रा के बाद अब चुनाव को लेकर कांग्रेस ने भी तैयारी तेज कर दी है। कांग्रेस 15 सितंबर से सात जन आक्रोश यात्राएँ निकालेगी। पीएम के दौरे के पहले बीना रिफाइनरी को मिला नोटिस। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सागर दौरे के पूर्व प्रदेश के जल संसाधन विभाग ने भारत ओमान बीना रिफाइनरी को नोटिस थमाया है। इस नोटिस में कहा गया कि विभाग के माध्यम से जाने वाले पानी के बदले भुगतान को लेकर रिफाइनरी एग्रीमेंट नहीं कर रही है। मध्य प्रदेश में झमाझम शुरू, किसानों को मिली राहत। मध्य प्रदेश में अगस्त का सूखा सितंबर पूरा कर रहा है। अगस्त माह में जहाँ बारिश औसत से बेहद कम हुई तो वहीं सितंबर की शुरुआत से मानसून प्रदेश में मेहरबान है और प्रदेश के लगभग सभी क्षेत्रों में कहीं तेज तो कहीं रिमझिम बारिश का दौर शुरू हो चुका है। इस बारिश के कारण न सिर्फ सोयाबीन, धान और मक्का की फसल को फायदा होगा, बल्कि किसानों को भी इससे खासी राहत मिली है।
इंदौर में बनाया जाएगा प्रदेश का सबसे बड़ा स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स। मध्य प्रदेश की आर्थिक राजधानी इंदौर शहर के प्रसिद्ध नेहरू स्टेडियम को नया रूप देने के लिए 500 करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट तैयार किया गया है। इस प्रोजेक्ट के तहत नेहरू स्टेडियम को तोड़कर उसे नया स्वरूप दिया जाएगा। अब नेहरू स्टेडियम की जगह नया स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स बनाया जाएगा। इसके लिए नगर निगम ने पूरी तैयारी कर ली है। राजधानी में महाकुंभ के कार्यक्रम स्थल का भूमि पूजन आज। जनसभा को संबोधित करने इस दिन आएंगे पीएम मोदी। इस साल के अंत में मध्य प्रदेश में होने जा रहे विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी प्रदेश की सत्ता अपने पास ही रखना चाहती है। यही कारण है कि बीजेपी के प्रदेश स्तर के नेताओं के अलावा राष्ट्रीय स्तर के नेता भी राज्य में जमकर चुनावी दौरे कर रहे हैं। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के अनुसार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 14 सितंबर को सागर के बीना के बीपीसीएल में पेट्रोकेमिकल परिसर में पचास हजार करोड़ रुपए की लागत से होने वाले निवेश का भूमि पूजन करेंगे। कांग्रेस की बैठक खत्म, जल्द जारी होगी उम्मीदवारों की पहली सूची। जैसे जैसे चुनाव की घड़ी नजदीक आती है, वैसे वैसे नेताओं और सियासी दलों की सक्रियता बढ़ जाती है। मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव में सरगर्मी बढ़ रही है। नेता और सियासी दल जनता के दरबार में अपनी उपलब्धियां बताने और विरोध पक्ष की खामियां गिनाने में लगे हुए हैं।
तो ये थी शाम तक की मुख्य खबरें। रोजाना ऐसे ही मध्य प्रदेश से अपडेट रहने के लिए Clean News MP को अभी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।